मोटर स्टार्ट स्टॉप, क्योंकि मोटर को स्टार्ट एंड स्टॉप करने के लिए हम कमांड देते हैं। वाल्व ओपन, वाल्व क्लोज। जब न्यूमेटिक एक्चुएटर का यूज करके वाल्व को ओपन एंड क्लोज किया जाता है तो ये सिग्नल भी डिजिटल आउटपुट सिग्नल है। न्यूमेटिक सिलेंडर को ओपन एंड क्लोज करना, ये भी डिजिटल आउटपुट सिग्नल है।
डिजिटल इनपुट Signals को PLC की डिजिटल इनपुट मतलब डीआईटी।
दोस्तों, आज हम PLC signals को देखेंगे। पहले देखेंगे डिजिटल इनपुट और डिजिटल आउटपुट सिग्नल क्या हैं और इनमें क्या डिफरेंस है। इनको समझने से पहले आपको इनपुट और आउटपुट पता होना चाहिए। पहले इनपुट सिग्नल को समझेंगे। दोस्तों, इनपुट सिग्नल को फीडबैक सिग्नल भी कहा जाता है। इनपुट सिग्नल को आप आसान भाषा में समझें तो जो Signals कहीं से रिसीव होते हैं या मिलते हैं उन्हें इनपुट Signals कहा जाता है। अब डिजिटल इनपुट समझते हैं। डिजिटल Signals को अगर आप समझें तो ऐसे Signals जो ऑन या ऑफ Signals होते हैं वो डिजिटल Signals कहलाते हैं। डिजिटल इनपुट्स मतलब ऐसे ऑन या ऑफ Signals जो फील्ड से रिसीव होते हैं डिजिटल इनपुट Signals कहलाते हैं। वेरियस स्विचेस से received signals digital input signals के एग्जाम्पल्स होते हैं, जैसे कि pressure switch, level switch, temperature switch, limit switch, proximity switch, motor run feedback, motor healthy feedback. ये सभी PLC के लिए डिजिटल इनपुट Signals हैं। उम्मीद है कि आपको समझ आ गया होगा। अब बात करते हैं आउटपुट Signals की। आउटपुट Signals को कमांड Signals भी कहते हैं। आउटपुट सिग्नल को आप आसान भाषा में समझें तो जो सिग्नल कहीं भेजे जाते हैं उनको आउटपुट सिग्नल कहा जाता है। अब डिजिटल आउटपुट समझते हैं। डिजिटल आउटपुट्स मतलब ऐसे ऑन या ऑफ Signals जो फील्ड में भेजे जाते हैं। इसके एग्जाम्पल अगर हम देखें तो मोटर स्टार्ट स्टॉप, क्योंकि मोटर को स्टार्ट एंड स्टॉप करने के लिए हम कमांड देते हैं। वाल्व ओपन, वाल्व क्लोज। जब न्यूमेटिक एक्चुएटर का यूज करके वाल्व को ओपन एंड क्लोज किया जाता है तो ये सिग्नल भी डिजिटल आउटपुट सिग्नल है। न्यूमेटिक सिलेंडर को ओपन एंड क्लोज करना, ये भी डिजिटल आउटपुट सिग्नल है।
डिजिटल इनपुट Signals को PLC की डिजिटल इनपुट मतलब डीआईटीबी में कनेक्ट किया जाता है और डिजिटल आउटपुट Signals को PLC की DOTB में कनेक्ट किया जाता है।
अब हम देखेंगे कि कि एनालॉग इनपुट और एनालॉग आउटपुट Signals क्या हैं। अब एनालॉग Signals को समझते हैं। ऐसे Signals जो वेरी करते हैं या एक रेंज में वेरी करते हैं, जैसे कि 4 to 20 milli ampere signal. Digital signals तो केवल ऑन या ऑफ होते हैं, लेकिन एनालॉग Signals एक रेंज में वेरी करते हैं। तो अगर एनालॉग इनपुट सिग्नल समझा जाए तो रिसीव होने वाले ऐसे Signals जो कंटिन्यूसली एक रेंज में वेरी करते हैं। एनालॉग इनपुट Signals के एग्जाम्पल्स पर आते हैं। आरटीडी थर्मोकपल के Signals. आरटीडी थर्मोकपल टेम्परेचर के according different different reading show करते हैं। इनकी रीडिंग्स एक रेंज में वेरी करेंगी। Pressure, level, pH, flow, humidity, temperature, इन ट्रांसमीटर के Signals भी एनालॉग इनपुट Signals होते हैं। इन सभी ट्रांसमीटर्स की आउटपुट वैल्यू भी एक रेंज में वेरी करती है। इन सभी ट्रांसमीटर्स का output usually 4 to 20 milli amperes होता है। तो इन शॉर्ट अगर समझें तो यूजुअली सभी सेंसर्स और ट्रांसड्यूसर्स के Signals एनालॉग इनपुट Signals होते हैं। इनके अलावा motor RPM feedback, motor load feedback, ये भी एनालॉग इनपुट Signals हैं। अब एनालॉग आउटपुट Signals को देखते हैं। तो आउटपुट Signals वो होते हैं जो कहीं भेजे जाते हैं। PLC या किसी इंस्ट्रूमेंट से भेजे जाने वाले ऐसे Signals जो एक रेंज में वेरी करते हैं, उनको हम एनालॉग आउटपुट Signals बोलते हैं। एनालॉग आउटपुट Signals के एग्जांपल्स देखते हैं, जैसे कि control valve को भेजा जाने वाला सिग्नल। Control valve सिग्नल के अकॉर्डिंग 0 टू 100% ऑपरेट होता है। मोटर की स्पीड या आरपीएम को घटाने या बढ़ाने के लिए भेजा जाने वाला सिग्नल, ये भी एनालॉग आउटपुट सिग्नल होगा। दोस्तों, यहाँ आपको एक बात ध्यान रखनी होगी कि मोटर के आरपीएम या स्पीड कितनी है, इसका फीडबैक एनालॉग इनपुट सिग्नल है। और यदि मोटर के आरपीएम या स्पीड कम करनी है या बढ़ानी है, इसके लिए भेजा गया सिग्नल एनालॉग आउटपुट सिग्नल है। इसी तरह से किसी control valve की क्या पोजीशन है, उसके लिए जो फीडबैक सिग्नल आता है वो एनालॉग इनपुट सिग्नल होगा और control valve की पोजीशन को घटाने या बढ़ाने के लिए जो सिग्नल भेजा जाएगा PLC से या किसी कंट्रोलर से, वो एनालॉग आउटपुट सिग्नल होगा।